आज की इस वीडियो में हम क्लास इलेवन में जितने ही बच्चे हैं उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहने वाली है। आज हम फिजिक्स की जो आपकी प्रैक्टिकल फाइल होती है उसमें जितने भी आपके एक्सपेरिमेंट है वो सारे के सारे मैं आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ। जितने बच्चे इसको नोट करना चाहते हैं अपनी प्रैक्टिकल फाइल में तो फिर इसको नोट कर सकते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं आपका जो थ्योरी पार्ट है वो आपका कवर हो चुका है। आपका जो मिड टर्म का पेपर हुआ था उससे आपके सेवेंटी मार्क्स दिए जाएंगे और जो आपके थर्टी मार्क्स है वो आपको प्रैक्टिकल के बेस पे दिए जाएंगे जो आपके स्कूल में प्रैक्टिकल होंगे। तो फिर आप इन सबको नोट कर सकते हैं। मैं आपको लाइन बाई से सारे सारे एक्सपेरिमेंट दिखा देता हूँ। ये आपका फर्स्ट वाला जो एक्सपेरिमेंट है ये आपका वर्नियर कैलिपर वाला है। तो फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर से आपके एक्सपेरिमेंट स्टार्ट हो रहे हैं। और ये आपका सबसे पहले एम, अपैरेटस, थ्योरी पार्ट है, उसके बाद प्रोसीजर, और ये है आपका ऑब्जर्वेशन। और यहाँ पर जो भी आप एक्सपेरिमेंट करेंगे वर्नियर कैलिपर के साथ उसका जो डेटा है वो कलेक्ट करके आपको यहाँ पर उन उसकी रीडिंग लिखनी होगी। तो फिर ये आप अपने आप से करेंगे और यहाँ पर से आपका प्रोसीजर स्टार्ट हो जाता है। और ये आपका इसका रिज़ल्ट है। रिज़ल्ट आपको दोनों पेजेस पे लिखना होता है, प्लेन वाले साइड पे और लाइन वाले साइड पे। तो फिर यहाँ पर ये दोनों साइड लिखा हुआ है, आपके टीचर्स जैसा कहें आप वहाँ पर लिख सकते हैं। बाकी ये प्रिकॉशंस है, ये आपके सोर्सेस ऑफ एरर हैं। अब नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट के चलते हैं। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट का जो आपका डायग्राम है वो यहाँ पर बना दिया गया है, आप यहाँ पर से देख सकते हैं। ऐसा ही आप भी बना सकते हैं। और यहाँ पर से आपका एक्सपेरिमेंट टू सेकेंड का फर्स्ट पार्ट स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर से आप नोट करते हुए चलिएगा। अब यहाँ पर से आपका प्रोसीजर स्टार्ट हो जाता है। ये आपकी ऑब्जर्वेशन टेबल है। तो फिर यहाँ पर से आपका जो भी रीडिंग आएगी आप यहाँ पर से कैलकुलेशन करके यहाँ पर लिख सकते हैं। और ये जो भी आपका रिजल्ट आएगा वो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा।
और ये आपके प्रिकॉशंस हैं और ये सोर्सेज ऑफ एरर। और ये सेकंड एक्सपेरिमेंट का पार्ट टू है, इसका भी सेम डायग्राम रहेगा क्योंकि दोनों स्क्रू गॉज पे ही है। यहाँ पर से आपके सारे के सारे टॉपिक्स हैं, यहाँ पर से आप नोट कर सकते हैं। और यहाँ पर से आपका ऑब्जर्वेशन स्टार्ट होता है। और ये आपका प्रोसीजर, और ये आपकी ऑब्जर्वेशन टेबल। और यहाँ पर से आपका नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट स्टार्ट होता है। यहाँ पर से आप इसको ड्रॉ भी कर सकते हैं। स्पीरोमीटर है आपका। और ये आपका प्रोसीजर और ये आपकी ऑब्जर्वेशन टेबल। तो फिर इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी ने साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।